मेरा सवाल ये होगा कि Mutual Fund की जो Overseas लिमिट है $7 बिलियन की, उसको बढ़ाने को लेकर कोई रीथिंकिंग है आपकी तरफ से या किसी दूसरे रेगुलेटर की ओर से या इंडस्ट्री पार्टिसिपेंट्स की ओर से कोई रिक्वेस्ट आई है? और दूसरा सवाल ये होगा, छोटा सा फॉलोअप क्वेश्चन होगा कि जो पेनल चार्जेस की बात कर रहे हैं आप, तो आप अपनी तरफ से कोई लिमिट सेट करेंगे या वो एंटिटीज फ्री होंगी सेट करने के लिए, लेकिन ट्रांसपेरेंट वे में?
पेनल चार्जेस के बारे में जो ड्राफ्ट सर्कुलर वो बहुत जल्द आ जाएगा और उसके बारे में मैं प्रीजज नहीं करना चाहता हूं। वो ड्राफ्ट सर्कुलर आ जाने दीजिए, फिर आपको पता लग जाएगा कि उसका क्या जनरली क्या है। और आरबीआई का हमेशा पिछले, अगर आप देखेंगे पिछले कुछ सालों में, हम प्रिंसिपल बेस्ड गाइडलाइंस हम यूजुअली करते हैं। हम कोई मतलब कोई सेट मतलब नंबर नहीं देते, एक्सेप्टिंग the regulatory guidelines जो है कि आपका CET1 capital, tier 1 capital इतना होगा, आपका GNPA should be lower than this. Other than that सारे केसेस में हम प्रिंसिपल बेस्ड गाइडलाइंस देते हैं। लेकिन मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि वो ड्राफ्ट गाइडलाइंस के लिए आप वेट कर, थोड़ा वेट करिए, वो बहुत जल्द आ जाएगा। और दूसरा क्वेश्चन क्या था?
फंड की overseas limit.
Mutual Fund के रिक्वेस्ट, Mutual Fund कुछ मार्केट प्लेयर्स कई सारे रिक्वेस्ट आए हैं, ऐसे बात नहीं है कि नहीं आए हैं, आए थे, हमने उसको इनका एग्जामिन किया हुआ है और अभी तक हमने उस बारे में कोई पहले मतलब कोई पॉजिटिव फैसला अभी तक नहीं लिया। और जब पॉजिटिव कुछ डिसीजन होगा तो आपको पता लग जाएगा, हम इशू कर देंगे। लेकिन अभी तक मतलब कोई अभी तक वो इंक्रीज करने का कोई प्रपोजल नहीं है at the moment. Yeah, please.
ये Mutual Fund का लिमिट इंक्रीज का इशू पहले भी आ चुका है, करीब एक साल पहले, और उस वक्त ये डिसाइड किया गया था कि उसको वैसे ही रहने दें और बाकी जो गवर्नर बोल रहे हैं तो बाकी वैसे उसके बाद और कोई डिसीजन नहीं हुआ।